Bihar की राजधानी Patna में दिन दहाड़े हुई एक हत्या के बाद कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। मंगलवार की शाम Patna Airport पर काम करने वाले Indigo airlines के station manager Rupesh Kumar की गोली मारकर हत्या कर दी गई। बताया जा रहा है कि बाइक सवार बदमाशों ने Rupesh पर ताबड़तोड़ छह राउंड फायरिंग की और फरार हो गए। Rupesh सिंह की उनके घर के बाहर हुई हत्या से Bihar Police ही नहीं, CM Nitish Kumar भी विपक्षी दलों के निशाने पर हैं। कई ऐसे पहलू हैं जो इस हत्याकांड और इसकी जांच को लेकर सवाल उठा रहे हैं। Rupesh सिंह के तमाम बड़े लोगों के साथ अच्छे संबंध थे। क्या राजनेता और क्या अभिनेता, सभी Rupesh को जानते थे। कई सेलिब्रिटीज से भी उनके अच्छे रिलेशन थे। हालिया विधानसभा चुनाव में भी Rupesh के चुनाव लड़ने की चर्चा थी। इस हाई प्रोफाइल हत्याकांड के बाद से ही पुलिस महकमे और सरकारी तंत्र में हड़कंप मचा हुआ है। आज तक संवाददाता उत्कर्ष सिंह के मुताबिक इस हत्या को लेकर सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि आखिर Rupesh की हत्या के पीछे कारण क्या है। फिलहाल उनके जानने वाले Rupesh की किसी से दुश्मनी की बात से इनकार कर रहे हैं। सभी का कहना है कि Rupesh काफी मिलनसार थे। हालांकि इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि रसूखदार लोगों के साथ Rupesh के संबंध और ऊंची पहुंच की वजह से उनके कुछ दुश्मन भी हो सकते हैं, लेकिन अभी तक साफ नहीं है कि किसने और क्यों Rupesh की हत्या की। जिस तरह से इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया है, उससे तो यही लग रहा है कि हत्यारों को Rupesh के घर आने जाने की टाइमिंग की अच्छी से जानकारी थी। मंगलवार को भी Rupesh के एयरपोर्ट से निकलने और घर पहुंचने के टाइम के बारे में हत्यारों को पता था। या तो हत्यारे पहले से ही अपार्टमेंट के बाहर घात लगाकर बैठे हुए थे या फिर वो उनकी गाड़ी के साथ साथ ही अपार्टमेंट तक आए थे। इसके अलावा जिस गली में Rupesh का अपार्टमेंट है वो एक तरफ से बंद है। जाहिर तौर पर अपराधियों को इसकी भी जानकारी थी। हत्याकांड के बाद वो उसी रास्ते से भागे जिधर से Rupesh आए थे। हत्याकांड के तरीके से लग रहा है कि अपराधियों ने रेकी भी की होगी। राकेश के अपार्टमेंट के नीचे करीब आधा दर्जन CCTV कैमरे लगे हुए हैं। इनमें से एक तो गेट की तरफ मुड़ा हुआ है, यानी हत्याकांड की पूरी रिकॉर्डिंग उस CCTV में होनी चाहिए थी। लेकिन अपार्टमेंट के लोग बता रहे हैं कि CCTV कई सालों से खराब पड़े हैं। इस अपार्टमेंट में एक ही गार्ड तैनात है जो 24 घंटे परिवार के साथ ग्राउंड फ्लोर पर रहता है। जिस वक्त Rupesh का murder हुआ, अपार्टमेंट का गार्ड मनोज लाल मौजूद नहीं था। गार्ड का कहना है वो अपने दोस्त के मां की दाह संस्कार में सुबह 9 बजे ही चला गया था। जब शाम 7:30 बजे लौटा तो देखा कि Rupesh की हत्या हो चुकी है। गार्ड के मुताबिक Rupesh ने जब गाड़ी का हॉर्न बजाया तो उसकी बेटी गेट खोलने गई, लेकिन तब तक हत्यारे घटना को अंजाम देकर फरार हो चुके थे। Rupesh की हत्याकांड के दिन ही गार्ड का ना होना एक संयोग भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल ये जांच के घेरे में है। आमतौर पर पुलिस किसी भी क्राइम सीन को सील कर देती है ताकि जांच में दिक्कत ना हो, लेकिन Rupesh सिंह हत्याकांड का क्राइम सीन सील नहीं किया गया। पुलिस गाड़ी को थाने तो ले गई, लेकिन स्पॉट पर गाड़ी के शीशे बिखरे छोड़ दिए। सीट बेल्ट का लॉक क्लिप भी सड़क पर गिरा मिला।
मामला गरमाने के बाद हत्याकांड की जांच के लिए विशेष दल यानी कि एसआईटी का गठन कर दिया गया है। पुलिस को शुरुआती जांच में घटना के पीछे सुपारी किलर का हाथ लग रहा है। वारदात में तीन से चार लोगों के शामिल होने का शक है। इस हत्याकांड को लेकर विपक्षी दलों ने नीतीश सरकार को घेरा। डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद ने आज तक से कहा कि Rupesh की हत्या दुर्भाग्यपूर्ण है। सरकार इसको लेकर काफी चिंतित है। CM Nitish Kumar ने भी वरिष्ठ अधिकारियों को मामले का जल्दी से जल्दी खुलासा करने के निर्देश दिए हैं। हत्यारों को गिरफ्तार करने के लिए जिस हद तक जाना होगा हम जाएंगे। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी अमित ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।